मलिक साहब, ये बताइएगा कि आप जो फेडरेशन के स्टैंडिंग कमेटी के चेयरपर्सन भी हैं, इन हालिया में जो अभी प्राइस हाइक आया है, इतना मेजर जंप जो आया है, इस पे ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री पे क्या फ़र्क पड़ने वाला है?
मैं सबसे पहले तो जब ये डीजल की प्राइस बढ़ी है और पेट्रोल की प्राइस बढ़ी है तो कंज्यूमर पे इफेक्ट आया है कि बहुत हाई प्राइस है।
हाँ।
और जो सबसे बड़ा इफेक्ट आएगा इससे जो आपकी महंगाई है वो बढ़ेगी।
नहीं, ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री पे क्या फ़र्क पड़ेगा?
हर चीज़ पे। ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री पे ये फ़र्क पड़ेगा कि जो लोग सफ़र करते हैं, महंगा हो गया, इनकी जो इनकम है उसमें डेफिसिट होगा और लोग जो सफ़र करते हैं वो कम सफ़र करेंगे, क्योंकि जब किराए महंगे हो गए तो जिसने दो आदमी ने सफ़र करना है वो एक आदमी करेगा, तो इनको पैसेंजर लोड कम हो जाएगा।
आपकी फेडरेशन इसको मुस्तरद करती है या आपने इनको एक्सेप्ट कर लिया प्राइसेस को?
नहीं, हमारे लोगों ने इसको मुस्तरद किया है कि ये बहुत हाई प्राइस है और उन्होंने कोई हमसे कॉन्फिडेंस नहीं लिया, हमें कुछ नहीं किया। ठीक है, क्रूड ऑयल की प्राइस दुनिया में इंटरनेशनली बढ़ी है, लेकिन इतनी बड़ी है, इतनी नहीं बढ़ी है जितनी इन्होंने हाई कर दी है और इन्हें इस वक्त नहीं करना चाहिए था।
अस्सलाम। ये जो भाई, ये जो पेट्रोलियम की प्राइसेस अचानक हर सतह पे CNG, LPG, मिट्टी का तेल, सब कुछ जो इस कदर बढ़ा दिया गया है, स्पेशली डीजल जो बढ़ा दिया गया है, इस हवाले से आपके क्या तासुरात हैं?
मैं कहता हूँ ये अवाम के ऊपर बोझ है एक किस्म का, और आवाम को जो है दबाया जा रहा है, आवाम जो है मर रही है। एक तो इतना इन्फ्लेशन है, इतना कर चुके हैं, और दूसरा पीपल्स पार्टी की GOVERNMENT को देखना चाहिए कि ये अभी आखिरी साल है, देखें कि आगे आने वाले वक्तों में अगर आपने आगे आने वाले कमिंग इलेक्शन के अंदर आपने अपना स्टेटस बनाना है आवाम के अंदर, तो आपको इसको जो है वापस लेना पड़ेगा, इन प्राइसेस को कम से कम लेना पड़ेगा।
हाँ, इन प्राइसेस को कम अज़ कम ये तो बर्दाश्त से बाहर है मेरे ख्याल से, नहीं नहीं हो सकता आपको।
ये तो बर्दाश्त से बाहर है, बर्दाश्त से बाहर है, कम से कम नहीं हो सकता बिल्कुल।
बहुत शुक्रिया भाई। आप कुछ कहेंगे महंगाई के हवाले से?
हाँ, महंगाई बहुत कर दी है और जो ये लोग खाने को तरस रहे हैं और इन्होंने पेट्रोल और बढ़ा दिया है।
माइक छोड़ दें। आप जॉब करते हैं तो अब आपका जो जॉब की जो आपकी सैलरी है उसमें गुजारा हो जाता है?
मैं जॉब करता हूँ, नहीं होता है गुजारा, बस वैसे फैमिली वालों को फाका कशी बस करनी पड़ती है बस।
अच्छा।
चाय चीनी हर चीज़, दूध तक महंगा है, घी तक महंगे है, हर चीज़ महंगी है। इंसान का गुजारा बस बहुत मुश्किल से हो रहा है बस। इंसान तो खुदकशी करने पर आ गए हैं, बहुत ज़्यादा कर रहे भी हैं नौजवान, और रोज़गार भी कोई बहाल ही नहीं है।
और नौजवान के लिए रोज़गार की भी कोई
अपनी बिल्डिंगें खड़ी करते रहे हैं और आवाम को ऐसे ही पीस रहे हैं बस।
नहीं। आप क्या समझते हैं आवाम को क्या करना चाहिए?
मेरी नज़र में जो है ना अवाम इतनी, मेरी नज़र में तो इतनी महंगाई नहीं है।
<laughs>
अच्छा, जब इतनी महंगाई नहीं है, आप ये नहीं देखो, नहीं मैं लॉर्ड की बात नहीं, लॉर्ड की नहीं, देखो आप बाहर जाके देखो ना, जाके बाहर देखो यार, आप जाके बाहर देखो।
आप एक मिनट, आप इनके साथ तो नहीं है भाई? महंगाई हो गई है, भूखा मर रहा बंदा यार।
अच्छा, आप रिएक्शन कर रहे हैं, ठीक है।
बाहर का।
देखो यास्मीन, ये मैं आपको बात बता रहा हूँ, आप इंग्लैंड वगैरह में जाओ, वहाँ
हाँ जी,
इंग्लैंड नहीं है
पर
मैं उधर क्यों जाऊं, हम
ये, पाकिस्तान है। इंग्लैंड नहीं है,
अरे
पाकिस्तानी है मेरे भाई।
पाकिस्तान है ये।
वहाँ की अवाम हमसे ज़्यादा वजन है। मैं आपको बता रहा हूँ, अभी
नहीं नहीं, ये पाकिस्तान है भाई।
तो क्या करें फिर, इंग्लैंड चले जाएं?
पाकिस्तान की मौजूदा हालत बिल्कुल, पाकिस्तान की आलमी इक़्तिसादात जो IMF के कर्जे वगैरह हैं, जितने आलमी महंगाई हो रहा है, पेट्रोल किसकी वजह से हो रही है? आलमी ताकतें हमने जो किस्तें ली हैं माजी की GOVERNMENT वगैरह, अगर वो किस्तों को हटा के देखें ना, इतनी महंगाई नहीं है।
हाँ, इतनी नहीं है।
महंगाई नहीं है ना, तभी महंगाई जमी तो हो रही है कि किससे ली हुई हमने लोन लिया हुआ है, हम कहाँ से पूरा करेंगे? हम अपना इनके लिए नहीं होगी, हमारे लिए है।
नहीं, वो कह रहा है महंगाई नहीं है।
हमारे घरों में खाने को नहीं है, हमारे लिए मसले बने हुए हैं, बच्चे की पढ़ाई के पैसे नहीं हो सकते, इनके लिए नहीं होगी पढ़ाई।
पहले 100 में, अब तो 100 क्या 1000 रुपए के का नोट में 2 डबल रोटियां।
एक बंदा जो यहाँ काम कर रहा है 300-400 रुपये कमाता है, घर का खर्चा कम से कम 800 रुपये, कहाँ से पूरा करेगा?
और सही कह रहे हैं आप मेरे भाई, बिल्कुल।
ये देंगे हमें लाके।
आप सुबह सुबह कारोबार के लिए निकले।
दुकान के लिए आया हूँ मैं, गोली मार से मैं बैठा हूँ और नुमाइश चौरंगी के बाद 3 बंदे चढ़े हैं।
हाँ,
3 बंदों ने उन पूरी एक को हायर कर लिया और सबके मोबाइल फ़ोन जो भी पैसे जेब में वगैरह सब निकाल के ले गए। और 5 मिनट का गैप है, ये 5 मिनट सारा काम कर दिया उन्होंने। और मैं दुकान पर आया हूँ,
और जिस वक्त वो बस में चढ़े हैं तो चलती बस में चढ़े हैं या बस को रोका है?
नहीं बस रुकी है, वो स्टॉप है बस का, वहाँ से बस चढ़ी है।
तो लोग नहीं थे क्या?
कोई चीज़ हिम्मत ही नहीं है किसी कुछ करने की।
क्या थी? टीटी थी, पिस्तौल था?
ये मुसलसल हो रहा है। हाँ पिस्तौल थी उनके हाथ में, असला था उनके हाथ में, असला था।
हाँ, असला था।
तो DAILY का माहौल बना हुआ, DAILY का माहौल बना हुआ।
एक सेकंड भाई, DAILY का बसों को रोकते हैं, लूट लेते हैं।
किसी बस को रोक लिया, चढ़ गया, उतर गया, ले लिया, काम हो गया उनका। वो अपना काम पूरा करके चले जाते हैं। छोटे छोटे बच्चों के साथ ही हो रहा है, बच्चे के साथ टीटी रखी रास्ते पे बस में काम हो गया।
तो वो जो बस के अंदर लोग थे, खवातीन भी होंगी, जाहिर सी बात है, वो तो सारे आज मेरे ख्याल से शौक में होंगे।
किसी खवातीन भी थी लाजमी है। सब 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 असल में हम लोग इतने डर चुके हैं कि हम कुछ कर नहीं सकते।
हाँ,
हमारा जो जहन मेरे साथ तो होते रहते हैं, मतलब ये कराची में ये हादसे मामूल हो गया है, मामूल है।
ये हादसा पहले कभी हुआ है आपके साथ? वैसे कराची में शायद ही कोई, वैसे यहाँ मैं एक बात पूछना चाहती हूँ, यहाँ कोई ऐसा बंदा है जिसके साथ कराची में कोई ऐसी वारदात, जो कहे कि मेरे साथ कोई वारदात हुई नहीं आज तक? हाँ,
एक छोटा सा बच्चा,
कोई ऐसा बंदा इस पूरी, हम सारे अवाम खड़े हैं ना, मेरे समेत कोई ऐसा बंदा है जो ये कह सके जी हमारे पास, हमारे साथ हादसा नहीं हुआ?
मेरा बेटा है 3, अभी बुला रहा हूँ।
हुई आपके साथ हुई है? आप बच गए हैं, आपको तो मेडल मिलना चाहिए मेरे भाई, शुक्र है अल्लाह का।
चलो आप इधर आओ, एक मिनट, एक मिनट, एक सेकंड, आज इधर आओ।
किसके साथ?
ये मेरा बेटा है, इधर आओ, आज इधर आओ।
आप किस?
इसके साथ 3 दफ़ा हुआ है।
अरे
ये बच्चा कॉलेज जाता है,
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
कॉलेज से रास्ते के अंदर 3 दफ़ा इसको लूटा गया, 3 दफ़ा।
बेटा आप कॉलेज जाते हो, किस तरह, क्या क्या वाकया हुआ आपके साथ?
जी। बस वो एक दफ़ा मैं जा रहा था कॉलेज, तो एकदम बस में चढ़े दो बंदे, उन्होंने मेरे ब्रेन पे रिपीटर रखी और निकलवा लिया जो मेरे पास।
रिपीटर?
जी।
रिपीटर वो या टीटी?
जी, बड़ी वाली। जी। तो वो उसको देख के ऐसी बात है हर कोई कांप जाता है। मैंने खुद अपना सारा सामान दे दिया जो कि मेरे पास पैसे थे,
मुंह वोह ढांपा होता है या ऐसे ही धड़ल्ले से चढ़ते और उतर जाते हैं?
नहीं, बस ऐसे ही चढ़े थे। लेडीज के सोने वगैरह के टॉप्स वगैरह सब कुछ नोच लिया था।
अच्छा, पुलिस साथ देती है?
पुलिस देखती है, कुछ नहीं।
मतलब अगर पुलिस देख रही है या रेंजर्स वगैरह डिप्लॉयड है तो एक्शन लेते हैं या
एक्शन नहीं लेते? हम आवाज़ दे रहे हैं लेकिन कोई सुन नहीं रहा है, कोई आ नहीं रहा है। जबकि रेंजर्स की गाड़ी वहाँ गुजरी हुई थी, खड़ी हुई भी थी।
और आपके साथ कितनी दफा हादसा हो चुका है?
मेरे साथ ये तकरीबन 3 दफा हो चुका है वहाँ से।
आपके साथ कोई हादसा हुआ है? शुक्र है अल्लाह का।
मार दिया अभी।
हाँ?
मेरे भाई पुलिस था।
हाँ। आपके साथ?
हाँ, मैं जा रहा था सामान लेकर और तो एक बंदा खड़ा हुआ था, तीलियाँ लगा रहा था नीचे रोड पर।
क्या? हाँ।
तो मैंने पूछा भाई क्या गुम हो गया है? उसने बोला भाई कुछ गुम नहीं हो गया, आप गौर से देखो मेरी पर्स गिर गई है।
हाँ।
मैंने बोला यार इधर पर्स तो नज़र नहीं आ रही है, तो पीछे से टीटी निकाल के मेरे को इधर रखा।
चलो, नेकी करना भी भारी पड़ गया।
मेरा जो सामान था
आपका क्या लो चुका भाई?
भाई गाड़ी में चढ़ता हूँ, 3-3 डकैत टीटियाँ लेके चढ़ जाते हैं, पसीनों से मोबाइल ले लेते हैं।
आप कंडक्टर हो?
जी।
क्या क्या क्या, एक सेकंड भर बताओ,
एक एक दो दो आदमी लेके टीटी चढ़ जाते हैं बेचारे, मोबाइल और मोबाइल। हाँ, वनेल बनारस चौक पे, तो वहाँ से लोग फिर एक दूसरे से मोबाइल घसीटते हैं, चलो मोबाइल ले लो तो ले लो, थप्पड़े भी मारते हैं, थप्पड़ भी बस, जब भी चांस लगे सारे दिन।
ये होता रहता है
इतनी महंगाई हो जाएगी तो फिर
मतलब ये वाकया रूटीन में बसों में चढ़ जाते हैं?
रूटीन में चल रहे हैं भाई,
जी,
ये हर दूसरे तीसरे दिन हो जाता है, W11 में भी होता है,
बसों में चढ़ के लूट लेते हैं।
सैलाब में
W11 में भी होता है, 4K में भी होता है,
निकलेंगे ना बाहर।
और पुलिस कुछ नहीं करती।
होता है क्रॉसिंग की नदी पे होता है ज़्यादातर ये वाकया। कोचों में 17 जो बस चलती है ना बड़ी, उसमें भी होता है ज़्यादातर। बड़ी गाड़ियों में ज़्यादातर करते हैं, क्यों रात का टाइम होता है ना, तो रोडों पे सन्नाटा होता है।
और ड्राइवर कंडक्टर जो होते हैं वो बेचारे बेबस।
जो सेफ हो, कोई ऐसी जगह नहीं है जो सेफ हो, हर जगह पे ये लूट मार चल रही है।
लेकिन ये बसों में हर रोज चढ़ना, और ये तो औरतें
बसों में तो वो रात के टाइम ज़्यादा प्लान बना के चढ़ते हैं, ताकि जो रोड खाली होते हैं जहाँ पे उनको पता होता है कि यहाँ पे इतना रश नहीं है, 2-3 बंदे होंगे, एक उस गेट पे खड़ा हो जाएगा, एक इस गेट पे, और 2 बंदे अंदर से पूरी बस को खाली कर देते हैं।
और वैसे महंगाई के हवाले से आप क्या कहेंगे?
महंगाई तो आसमान पे चढ़ी हुई है, महंगाई तो बिल्कुल ही।
बहुत हो गई है
ये जो पेट्रोलियम की मसनूआत महंगी हुई हैं, इनको आप हजम कर लेंगे?
हजम करेंगे
मैडम। जो चाय पहले होटल पे 11 रुपए 10 रुपए की मिलती थी, वही चाय आज 13 रुपए की 18 रुपए की हो गई है।
एक चाय का
एक चाय इतना सा कब होता है वो अभी।
पहले GOVERNMENT को सबसे पहले नाअहल GOVERNMENT है, इसको सबसे पहले ख़त्म करना चाहिए, क्योंकि हमको लोगों को डिक्टेटरशिप वाली GOVERNMENT नहीं चाहिए। हम लोगों को GOVERNMENT चाहिए सीधी फौजी GOVERNMENT चाहिए, वो इससे बेहतर है फौजी GOVERNMENT, इससे बेटर
है। अमन लाए और गुर्बत
को खत्म करे, महंगाई कम करे।
आप कुछ कहना चाहते हैं?
जरदारी ने गरीबों से जीने का हक भी छीन लिया है। इतनी महंगाई हो गई है, पहले जो गरीब आदमी मजदूरी करता था 250-300 रुपये में उसका घर का गुजर बसर आसानी से हो जाता था। आजकल एक घर की हंडी चूल्हा जलाने के लिए 500 रुपये की कम से कम मस्त ज़रूरत है, जिसमें बच्चों की तालीम नहीं है, बीमारी नहीं है, कोई शादी ब्याह में खराजात हैं वो कुछ नहीं है। सिर्फ हंडी रोटी पूरी करने के लिए कम से कम 500 रुपये की मस्त ज़रूरत है लाजमी, भी लाना पड़े बड़े वो बंदा, इसीलिए फिर चोरियाँ चकारियाँ ज़्यादा हो रही हैं।
कहीं से भी लाना पड़ता है।
इसी वजह से ये हालात जो ख़राब हो रहे हैं, लोग जेबें काट रहे हैं, मोबाइल छीन रहे हैं, ये हालात इसी वजह से ख़राब हो रहे हैं सर।
ठीक है। आप क्या कहना चाहते हैं?
अमन चाहिए, जो इशू है उस पर कोई बात नहीं कर रहे। हमारे मेम्बरान जितने भी हैं वो अपनी अपनी बोलियां बोल रहे हैं, लेकिन जो हकीकत है कराची की हालत आप हमसे ज़्यादा बेहतर जानती है। अमन चाहिए, डकैतियों से जान चढ़ा
अमन चाहिए, क्योंकि हर वक्त हर बंदा कराची का लुट चुका है,
लुट चुका है तकरीबन, कोई ऐसा घर नहीं है जिसमें 50% तो डेथ हो चुकी है ना।
हर बंदा जिसके साथ वारदात हो चुकी है। जी बिल्कुल, वो तो खैर अल्लाह माफ़ करे, उसका तो खैर हम क्या कह सकते हैं, उसका तो कोई
और दीगर में यह है कि हमारे जो लीडरान हैं वो अपने पता नहीं कौन से इशू पे बातें कर रहे हैं, जो असल इशू है उस पर कोई बात ही नहीं कर रहा है।
आप कुछ कहना चाहते हैं?
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम जी।
एक्चुअल यहाँ पे जो मेन रीज़न है ना, GOVERNMENT का कोई प्रोग्रामिंग नहीं है, सबसे पहला मकसद ये है। अब उनको एजुकेशनल फ्री करेंगे तो वो यहाँ जो डकैतियाँ हो रही है वो कौन है, उनको एजुकेशन मिल नहीं रहा, रोज़गार भी नहीं है।
रोज़गार भी नहीं है,
अब प्लस ये है कि आप पेट्रोलियम मसनूआत जो भी महंगी की है वो अपनी जगह है, क्योंकि वो इंटरनेशनल रेट पे चल रहा है। आप अगर वो पेट्रोलियम मसनूआत को बरकरार रखना चाहते हो तो आप इसकी इनकम भी एक्सीड करें इसको, ताकि हर बंदा अफोर्ड कर सके।
पूरी तरह से प्लानिंग होनी चाहिए। नाज़रीन, आपने तमाम जो हमारी आवाम है उनका मौक़िफ़ सुना, चाहे महंगाई के हवाले से हो, सिटी से चलने वाली कोचेज़ हों, अंदरून शहर चलने वाली बसेस हों, ख़वातीन परेशान, लोग परेशान, बुज़ुर्ग परेशान, और जो वारदातों की आपने बात सुनी वो भी है। बसों में चढ़ते हैं बेचारे, कारोबार के लिए निकलते हैं तो चार बंदे टीटी लेके बस में घुस जाते हैं। बस में घुसने के बाद उनका वॉलेट, उनका बटुआ, उनकी रोज़गार, उनकी कमाई, उनका मोबाइल लेके निकल जाते हैं। और कोई शहर का ऐसा बंदा नहीं है शहर कराची में। ये मैं मानती हूँ, crime is a global phenomena, दुनिया के हर मेट्रोपोलिस में ये होता है। अगर आप बड़े बड़े शहरों के अंडरग्राउंड्स में ट्रैवल करें रात के अंधेरे में, तो ऐसा हो सकता है कि आपको मग कर लिया जाए या आपको आपसे कुछ छीन लिया जाए, लेकिन ये नहीं होता कि बसों में घुसकर आप ख़वातीन और बच्चों को और दुकानदारों को दिन दिहाड़े लूट लें और कोई पूछने वाला ना हो। बहरहाल ये जो कल जो प्राइसेस ओगरा ने बढ़ाई हैं और हुकूमत पाकिस्तान ने पेट्रोलियम की, उस पर आपने ट्रांसपोर्टर से लेके आवाम तक का रद्द अमल जाना। अब बाकी मैं आप पे छोड़ती हूँ, अपना ख्याल रखिएगा। Write to me on my Facebook, अपना फीडबैक देते रहिएगा। अल्लाह हाफिज़।